दोस्तों आज हमारे पास एक एल जी का 24 इंच का लेड़ी आया है इसमें प्रब्लम है कि नो सिग्नल लिखा रहा है तो कोड लगाने के बाद भी पिक्चर नहीं आ रहा है तो देखिए मैं इसको पहले लिखे लाइट ग्लू हो रहा है अब देखिए पहले जो है मैं इसको पानी में गोई तर नहीं आ रहा है इस पूर्टन को पेल्ट के अंदर लगाने वालों यहां पर मैंने से लगा दिया यह पानी भी भी निगल रहा है नीजे से सब काम कर रहा है एक और ड्राय टिश्ट नहीं आ रहा है यह पूरी परीकेशे सूखा वाय का मतब है कि पसीना बहार महीं निकलेगा पसीना अंदर इसको बिमार किया है मैं देखता हूं कर दिया अब इसको मैं देखता हूं क्या शौट है इसने पिक्चर क्यूं नहीं आ रहा है है यह भी खुल देते हैं है कि अ कि अ कि अ कि एलो मीटर को बजर में डालते हैं कि मैंने पर्जर में डाल दिया है इसको लाइट भी चला लिया अभी देखते हैं क्या शौट है इसमें शायद इसमें जो डायड है यह डायड हो शौट हो सकता है यह दिखिए पुरा शौट दिखा रहा है यह दिखिए पुरा शौट दिखा रहा है यह ठीक है यह दोनो डायोड शोड है विखे कौन सा डायोड है यह दोनो शोड है इसको हम निकल लेते हैं इसको खोलने के बाद भी चलेगा यह दोनो शोड़ा है यह दीचे जो चोटा है निकाल दिया यह दोनो को चेक करते हैं झाल झाल यह शोट है यह भी शोट है यह दोनों शोट है यह भी नया देने से भी नहीं चले नहीं देने से भी चलेगा मतलब नहीं देने से भी तब चलेगा इसको हम अभी टिस्ट करते हैं इसको लाइन दे दिया यह बेट नहीं देन दे देने यह दो यह दो यह दो यह दो पिक्षमी से cutting happens मैं नहीं पहता हम आप इस और मिरोफ मोजिन भर कीजे ही उन्हीं भर क्यान आप अम्हम जी उथा मैं दो महीने दुड़िए माला कि अभाद हो मैं बहन जो प्रेगनिंजिए के बाद के पैट से परेशन है मैं उन बहनों से बात कहा हुए, तेख एवो, ढेज़ीजे बिल्कुल, बिल्कुल आपिसाधिने ऐसे लिए निए भाप आप यह फेटी लेकार्ट, आपको Сफितने को पारिए, और से किपने लिए परल्बलम होथिह, ने किती जया पोड़ी है प्रॉब्लम होती है। देर विती अपे कफने अपना घाम करेगा आप अपना काम के दिलीस के बाद पहुत को को क्या करेंड इसको एक जल गया है है को आद अटिकले वकल ट्रैख जल गया है इदर शोर्ट होने से यह वाला ट्रेक जल गया है इसको अभी इस सोकेट में इस सोकेट में से यह ट्रेक निकलता है यह ट्रेक निकलेगा तबी पिक्चर आएगा हम इसको अभी ट्रेक बनाएंगे इसको खूल लेते हैं यह झाला र्रेक निकलता है कि यहां से एक ट्रेप एक लाइन बना देना है इसको पतला से टार लेंगे दिखिए मैंने पतला टार ले लिया इसको हम इसको पीसे से लगा देंगे अब इसमें जोड दिया अब अब इसे से इसमें लगा के देखेंगे कि इसका कॉंटीनिटी चेक लिए कानेक्शन नहीं है या दूसरा है आई ही है कर देखें मैंने इसका ट्रेट सामने से ट्रेट इसमें जोड़ दिया यहां से ले करके उसमें जोड़ दिया पीछे अभी देखते हैं पिच्चराय के नहीं पंट लाग दिया इसको सप्लाई देंगे इसको पावर सप्लाई लगा देते हैं ने तो पुलज आए क्या आप भी घुटनों और जोडों के कंभीर दर्थ से परिशान है क्या आपको भी रोज मरा के काम के लिए दूसरों पर निर्भर रहना पड़ता है करी तारा की महंगी दवाईयों और ट्रीटमेंट्स में लागों रुपर खर्च होने के बाद भी कोई राहत नहीं मिली तो आज ही घर मंगवाएं घुटनों और जोडों के दर्थ कात्मेंट्स में और खायू और खायू आपके घुटनों और जोडों की तह तक जाकर आपके दर्थ को जड़ से खत्म कर देता है और आपको बनाता है आद्म निर्भार घुटने के डर्थ में ये एक अच्चूक रामबान ओशिदी है पड़ती उमर में सब से जादा पीड़ा चोडों के दर्थ कर देकार किया ये डर्थ इंसान को न चरने पिरने देता है न उठने बैखने देता है नहीं सोने देता है यानि की पूरी तरह से आप दूसरों पर निर्भार हो जाते है भारत वर्ष का आयर्वेद एक मात्र वो रास्ता है जिसको हमने बदल देने के बार इलाज कोल के फिक दिया मैं आज कुल के फिक देने के बार यहां से हमने डाइरेक्ट लाइन सोकेट पे देजिए आप भी कर सकते हो और आपके पास ऐसा की भी आये थे दर्थ में जोड़ों के दर्थ में एल्जी का मोडल नमबर है 24L NN NN 4105 A T A इसको हम अभी पहले जैसे पहले जैसे लगाते है जैसे था में यापकेश इनके लेटिए का में यापकेolit था इसको पिक कर लेते हैं अक्सर यह प्रॉब्लम आता है बिजली के बज़े से इसा प्रॉब्लम आता है आपके पास अगर ऐसे प्रॉब्लम आए तो अभी यह कोशिश कर सकते हैं इसका जो श्टेन है इस्टेन लगा देते हैं अजय को प्रॉब्लम आए तो यह करा नहीं हो है कि कुछ को अगर आए अजय को अजय को अगर आए इसाट श्राट आए कि अब लगा दिया प्रेश कज भी लागा दिया सब लगा दिया अब इसको हम फिट से लाइन देंगे कि अब लाइन दे दिया एक अन भी हो गया कि अब इसमें है कि देखिए नो सिगनल लिखा रहा है कि अब इसको हम कि सिगनल लगाएंगे अब पिक्चर भी आ गया कि साउन भी आ गया है कि अब पिक्चर भी आ गया है कि अब इस वेज़्टेबल्स का सिवन जो कर रहे हैं उसमें ये जो विटामिन्स और जो फैक्टर से होते हैं ये ज्यादा मात्रम होते हैं बजाए इसके की ओवरकूप्ट पूड इसी तरह से कई सारे जो जंक फूड होते हैं जो हाई ओयल कंटेंट वाले हैं या फिर जो हाई फैट कंटेंट के हैं उनको एवाइट करना चाहिए ताले बिल्कुल ओके हो गया अभी काफी देखिए ये पुरा ओकी हो गया भी पिक्चर कॉलिटी बगेरा ओके हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें दोस्तों आपके पास अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम आएं तो आप ऐसे कोशिश कर सकते हैं ठीक करने के लिए इलाज करते हैं लक्षन आने पर डॉक्तर से परामच अब अधिक जानकारी के लिए अब सब को धन्यवाद करें कि अ कि